नमस्कार, स्वागत है बच्चों आपका Self Study के चैनल में। और आज हम डिस्कस करने जा रहे हैं, काफ़ी इंपॉर्टेंट कह सकते हैं, एक तरीके से जागरूक करने वाला एक मुद्दा है। जैसे चुनावों चुनावों में वादे किए जाते हैं कि मुफ्त में आप लोगों को लैपटॉप दिए जाएंगे, मुफ्त के अंदर साइकिल दी जाएगी, मुफ्त में स्कूटर दिया जाएगा, मुफ्त के अंदर वॉशिंग मशीन दी जाएगी या मिक्सर दिया जाएगा, जो भी चीज़ें इसके अंदर की जाती हैं चुनावों के दौरान। आपने कभी सोचा है कि वो मुफ्त में देने वाला जो नेता वहां पर जो वादे कर रहा है, जो उम्मीदवार जो वादे कर रहा है, क्या वो अपने घर से पैसा लगाएगा या वो पैसा कहां से लेके आता है जो चुनावों में ये वादे कर देता है कि मुफ्त में ये दे देंगे, मुफ्त में वो दे देंगे। तो इन सब चीज़ों के बारे में हम डिस्कस करने वाले हैं इस वीडियो के अंदर। तो अभी हाल फिलहाल में Supreme Court के अंदर एक याचिका जो है वो दायर की गई है। उस याचिका में कहा गया है कि Election Commission को एक, एक काम करना चाहिए कि जो चुनाव चिन्ह है, जो सिंबल होते हैं चुनावों के अंदर, जैसे जिस अलग अलग Parties हैं, जैसे बीजेपी का जो सिंबल है कमल का, जो कांग्रेस का जो सिंबल है हाथ का, तो ये जो सिंबल होते हैं अलग अलग Parties के, जो इस तरीके के वादे करते हैं irrational freebies यानी तर्कहीन मुफ्त में देने का जो है वादा कर रहे हैं, ये देते कहां से? सार्वजनिक धन से। अभी बात करेंगे इसके बारे में। तो ये जो वादा कर रहे हैं तर्कहीन मुफ्त में, तो इन जैसी Parties का कहीं ना कहीं इनका Registration जो है वो कैंसिल कर देना चाहिए। ये जो है याचिका वो Supreme Court में दायर की गई है। क्लियर? आपने देखा भी है ऐसे कि भैया चुनावी वादों चुनावी वादे किए जाते हैं कि आओ भैया मिक्सी देंगे आप लोगों को, आओ जरा ग्राइंडर देंगे, सब कुछ देंगे, तो आप क्या करें, इसके बदले में आप हमें वोट दे दीजिए। भैया वोट एक तरीके से मांग ही तो रहे हैं, एक तरीके का आपका वोट खरीद रहे हैं, वो रुपयों में खरीद रहे हैं, भले ही उसके बदले वो मुफ्त में कोई सामान देकर कर रहे हैं, तो कहीं ना कहीं वो पैसा तो इन्वॉल्व है ना उसके अंदर, तो पैसे से वोट खरीदा जा रहा है। अगर पैसे से वोट खरीदा जा रहा है तो भारत की जो डेमोक्रेटिक जो वैल्यू है वो कहीं ना कहीं उसको खतरा आ गया, संविधान की भावना को चोट पहुंच रही है उससे। भाई आप में यहां पर लोकतंत्र रह ही कहां जाएगा जब पैसों के ऊपर अगर वो हो रहा है, सारा का सारा चुनावी खेल हो रहा है, मुफ्त में देने के वादे हो रहे हैं। तो इसके बारे में जो है वो चर्चा की गई है Supreme Court के अंदर। अभी थोड़ा बात कर लेते हैं। जैसे आपने सुना है कि जो फ्री बीज में मतलब कि चुनावी में मुफ्त में देने के क्या क्या कह दिया जाता है, अरे मुफ्त में बिजली देंगे, मुफ्त में पानी देंगे, जो बेरोजगार हैं हर महीने उनको बेरोजगारी भत्ता दिया जाएगा, दैनिक वेतन वेतन भोगी जो श्रमिक हैं, महिलाएं हैं, उनको डेली बेसिस दिए जाएंगे, लैपटॉप दिए जाएंगे, स्मार्टफोन दिए जाएंगे, इन तरीके के गैजेट्स उनको दिए जाएंगे। सोच कर देखा है कि क्या ये वादे करने वाले जो महाशय हैं वो अपनी जेब से रुपया निकाल कर दे रहे हैं क्या जनता को? अरे नहीं, ये जो रुपया है वो सार्वजनिक धन, यानी जो भारत की जो जनता है जो टैक्स पे करती है उस टैक्स में, उस टैक्स से जमा हुई जो धनराशि है उसी से ये लोगों को ये मुफ्त का आहार, उपहार बांटने का वादा कर देते हैं। आप सोचेंगे कि सर हम तो टैक्स नहीं देते ना, हम तो अभी पढ़ने वाले हैं। देखिए भारत का हर एक इंसान जो है वो टैक्स दे रहा है। कैसे? भले वो इनडायरेक्ट दे रहा हो, वो डायरेक्ट दे रहा हो। इनडायरेक्ट भले छोटा बच्चा अगर दुकान में जाके टॉफी खरीदता है ना, तो टॉफी के ऊपर भी वो एक तरीके का टैक्स दे रहा होता है। तो हर कोई इंसान जो है वो टैक्स देता है, डायरेक्टली और इनडायरेक्टली। समझ रहे हो इस चीज का? तो जो सार्वजनिक धन है या फिर कहीं जो पेट्रोल जो होता है ना, पेट्रोल पे हम जो चालीस रुपए का जो पेट्रोल पड़ता है उसके ऊपर हम सौ सौ रुपए का पेट्रोल दे रहे हैं, तो वो भी एक तरीके का टैक्स ही तो दे रहे हैं हम साठ रुपए उसके ऊपर। तो सार्वजनिक धन जो है वो भारत के रूप, भारत के लोगों के द्वारा दिया गया ही टैक्स है वो, और उस टैक्स का यूज ये जो नेता है वो वादा कर देते हैं कि भैया हम आपको जब इलेक्शन में जीत जाएंगे, एमपी बन जाएंगे, एमएलए बन जाएंगे, तो आप लोगों को मुफ्त में हम ये बिजली पानी ये सारा दे देंगे। तो लोग इस चक्कर में इनको वोट दे देते हैं, जिससे भारत की जो डेमोक्रेसी है फिर वो हाय हाय करते हैं कि देखो भैया डेमोक्रेसी का पतन हो रहा है। तो भाई वोट तो देने वाली तो जनता ही थी ना वहां पर। तो एक तरीके की जागरूक होने की बहुत ज्यादा जरूरत है कि जब आपके सामने कोई वोट मांगने आता है, जो एमएलए के लिए चुनाव लड़ रहे हैं या एमपी के लिए जो चुनाव लड़ रहे हैं, तो उनसे पूछना चाहिए जब वो फ्री के वादे करते हैं कि अरे आप कहां से दे देंगे, क्या आप अपनी जेब से या अपना घर में जो रखा धन है उससे जनता के जो आप वादे कर रहे हैं वो पूरे करेंगे या सार्वजनिक धन का यूज करेंगे? क्लियर? अब याचिका में कहा गया है कि जो ये तर्कहीन जो मुफ्त के जो वादे किए जा रहे हैं, इससे जो चुनाव जो लड़े जाते हैं उसमें भाई कहीं ना कहीं एक तरीके का उल्लंघन हो रहा है कि निष्पक्ष चुनाव नहीं हो रहे हैं, स्वतंत्र चुनाव नहीं हो रहे हैं। भाई चुनाव तो लड़ने इसलिए चाहिए ना कि हम जब आएंगे तो डेवलपमेंट करके आएंगे, डेवलपमेंट करेंगे, इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप करेंगे, स्कूल कॉलेजेस खुलवाएंगे, लोगों को यहां पर नौकरियों के लिए आगे उनकी स्किल इंप्रूवमेंट करवाएंगे, तो ये चीजें होनी चाहिए। भाई आपने सोचा कि देखिए जनता जो है वो यही मानती है कि फ्री में कुछ मिल रहा है तो हम ले लेते हैं, भाई स्टार्टिंग में तो हमारा फायदा हो जाएगा ना। अभी देखिए जो पक्ष में वो यही बोल रहे हैं कि फ्री में कुछ लोगों को मिल जाता है जिससे उनका भला हो जाता है, लेकिन आप सोचिए वो पैसा अगर फ्री में देने के लिए चीजों में लगा दिया गया तो कल को कोई कॉलेज, कोई स्कूल, कोई हॉस्पिटल खुलना तो वो तो खुल नहीं पाएगा, या फिर उसके अंदर कोई चीजों की आपूर्ति करवानी थी वो चीज पूरी नहीं हो पाएगी क्योंकि पैसा तो है वो फ्री के अंदर बांट दिया गया है। तो ये तो जनता को डिसाइड करना है कि वो क्या चाहते हैं, वो ये मुफ्त का सामान चाहते हैं या देश का कल्याण चाहते हैं या अपने राज्य का कल्याण चाहते हैं या अपने क्षेत्र का कल्याण चाहते हैं या वहां पर डेवलपमेंट चाहते हैं, इंफ्रास्ट्रक्चर में डेवलपमेंट चाहते हैं वो। अब जिन निजी वस्तुओं का जो वितरण जो है वो सार्वजनिक उद्देश्य, मतलब देखिए जो सार्वजनिक धन है, जिन चीजों का वादा किया गया है कि भैया आपको लैपटॉप, आपको स्कूटर या फिर साइकिल ये चीजें दे दी जाएंगी, वो सार्वजनिक धन से ही तो दिया जा रहा है और वो धन आप सार्वजनिक यूज कर रहे हो तो उस कहीं ना कहीं आप आर्टिकल 14 का उल्लंघन कर रहे हो, जो कानून के समक्ष समान है उसका उल्लंघन हो रहा है। आर्टिकल 162 राज्य की कार्यकारी शक्ति, आर्टिकल 216 66 का क्लोज 3 भारत की संचित निधि से व्यय और आर्टिकल 282 विवेकाधीन अनुदान, इन सब आर्टिकल का उल्लंघन हो रहा है साफ तौर पर। और अब यहां पर कहा गया है कि Supreme Court को एक ऐसा कानून बनाने के लिए का-, सरकार को कहना चाहिए जिसमें इस तरीके की मांगों को मतलब, अ, इनका स-, सही किया जा सके। इस तरीके की मांगे मतलब कि ये जो आप कह रहे हैं कि ये मुफ्त में ये दे देंगे या मुफ्त में वो दे देंगे, तो इन सबको नियंत्रण किया जा सके, तो इस तरीके के कानून बनाने की मांग की गई है Supreme Court से। और साथ ही साथ कहा गया है कि जो आप Election Commission से जो चुनाव चिन्ह आरक्षण और आवंटन आदेश 1968 जिसमें एक पैराग्राफ है, उस पैराग्राफ में एक शर्त जोड़ने की बात बोली गई है। वो शर्त यह है कि जो राजनीतिक जो दल हैं, जो चुनाव से पहले सार्वजनिक निधि से, जो सार्वजनिक धन है भारत का, उस धन से जो मुफ्त के जो वादे करके आते हैं वो नहीं करेंगे। तो ये बात बोली गई है कि आप ये सब चीजें जोड़िए। देखिए ये बात कही गई है याचिका के अंदर कि आप करिए, कि सरकार को बोलिए कानून लेकर आए, साथ ही साथ जो Election Commission है वहां पे जो symbol election symbol reservation and allotment order 1968 में जो पैराग्राफ है उसके अंदर एक शर्त जोड़ने की बात बोली गई। ये सारी बातें जो है वो इस याचिका के अंदर बोली गई हैं। आगे चलते हैं। अब बोला जा रहा है कि एक तरीके का पक्ष भी यहां पर दिया जा रहा है फ्री के लिए। देखिए अपेक्षाओं को पूरा करने की, करने हेतु आवश्यक, भारत जैसे देश में जहां पर राज्यों में विकास एक बहुत लिमिट स्तर पर है या है ही नहीं, वहां पर जो लोग हैं जब चुनाव आते हैं तो उनकी उम्मीदें होती हैं चुनाव से कि उनको कुछ चीजें यहां मिल जाएंगी मुफ्त में, यहां पर उनके वादे पूरे हो जाएंगे। मतलब कि जो मुफ्त के जो करते हैं कि मुफ्त में ये दे देंगे, उनके चलते उनके वादे पूरे हो जाएंगे। अब इसके चलते जो आसपास के जो इलाके हैं वहां पर भी इस तरीके की चीजें चल पड़ती हैं। और जो कम विकसित राज्य हैं, जैसे जहां पर बहुत ज्यादा जनसंख्या है, डेवलपमेंट इतनी है नहीं, गरीबी ज्यादा है वहां पर, वहां पर एक तरीके से ये जो फ्री के जो उपहार दिए जाते हैं वो कहीं ना कहीं उन लोगों के काम ही आ रहे होते हैं, उनको उत्थान के लिए यूज किए जाते हैं। लेकिन एक तरीके से देखा जाए तो वो सब्सिडी की भी तो पेशकश कर सकते हैं। देखिए दो चीजें समझनी होंगी, सब्सिडी और फ्री। सब्सिडी एक तरीके से निश्चित रूप से एक, अ, प्लानिंग के तौर पे चलाई जाती है यहां पर मांग को देखते हुए, लेकिन फ्री जो है वो कहीं ना कहीं आप जो भारत का जो संविधान है उसकी भावना को कहीं ना कहीं उसमें चोट पहुंचा रहे हो, तो इस चीज में फर्क करना जरूरी है। हाँ, उत्थान करिए लोगों का, ये देखा जाए तो पैसा तो भारत के लोगों का ही है, तो भारत के लोगों तक ही जाना चाहिए। उनका अगर भला हो रहा है उस पैसे तो, तो वो यूज किया जाना चाहिए। लेकिन इररेलेवेंट आप मुफ्त में वादे कर रहे हैं, आपको ये दे देंगे जिसकी उसको जरूरत ही नहीं है, तो वो कहीं ना कहीं नुकसान कर रहा है उस चीज पे। अब होगा क्या इससे, आप बात सोचेंगे भाई इससे हो क्या जाएगा अगर फ्री में देंगे। फर्क देखिए जरा, मतलब देखिए क्या क्या फर्क पड़ता है इससे।
आर्थिक भार, भैया आर्थिक यानी इकोनॉमिक यानी जो बजट है उसमें बहुत ज्यादा भारी मतलब प्रभाव पड़ता है। अरे आप पैसा जो डेवलपमेंट में लगाना था वो पैसा आपने लोगों को जो मुफ्त में जो वादे किए थे मुफ्त में देने के, उनको पूरा करने में लगा दिया। अब मुफ्त में जो जो मतलब कि डेवलपमेंट तो अधूरा रह गया। अरे कहीं सड़क बननी थी वो सड़क तो नहीं बन पाएगी ना, इसके बदले में तो महाशय ने लैपटॉप या फिर कहें कि स्कूटर या साइकिल बांट दिए वहां पे, तो वो तो ये सड़क की जिसकी आवश्यकता थी, जिससे डेवलपमेंट तेज हो सकता था, वो तो नहीं हुआ। अब इससे भार बढ़ रहा है, भार बढ़ने से ही होगा ना ये सब चीजें। अब कहीं ना कहीं जो स्वतंत्र और निष्पक्ष चुनाव होने थे वो नहीं हो पाएंगे, क्योंकि एक पार्टी कह रही है कि हम तो आपको मुफ्त में ये दे देंगे, मुफ्त में फलाना दे देंगे, ये सारी चीजें आप कर रहे हो, तो कहीं पर भी वो मुद्दे नहीं उठाए गए जिनको उठाना चाहिए था, जिससे डेवलपमेंट होती, जिससे लोगों का विकास होता, वो चीजें नहीं उठाई गई। बावजूद इसके कि आपने अनैतिक प्रथा अपना ली, मत जो वोटर्स हैं उनको रिश्वत देने का एक रास्ता अपना लिया। अब यहां पर जो समानता के सिद्धांत हैं उसके विपरीत है। आर्टिकल 14 जो है इसके मतलब कि आप आर्टिकल 14 का आप इसके अंदर उल्लंघन कर रहे हो, क्योंकि सार्वजनिक धन से जो भारत के लोगों ने जो धन दिया है, उनके पैसे से जो धन इकट्ठा हुआ है सार्वजनिक धन, उससे आप उन लोगों की आवश्यकताएं पूरी कर रहे हैं जिनका आपने वादा किया था। भाई ये चीज तो गलत है ना। आगे चलते हैं। सुप्रीम, क्या Supreme Court ने पहले कभी ऐसा कुछ बात हुई नहीं क्या? हुई है 2013 में S Subramaniam Balaji versus government of Tamil Nadu 2013 का एक केस है, जिसमें यह बात Supreme Court ने मानी है कि जो चुनावों के अंदर जो वादे किए जाते हैं ना, ये मुफ्त में उपहार देने के, तो ये बहुत बड़ा गंभीर इशू है। इससे चुनाव में जो समान अवसर होते हैं ना कि सब Political Parties इक्वल लड़ेंगी यहाँ पर, एक तरीके से उसका उल्लंघन हो रहा है यहाँ पर। और साथ ही साथ Supreme Court ने यह बात भी बोली है कि जो चुनावी जो घोषणा पत्र होते हैं ना, मैनिफेस्टो होते हैं, जो हर अ, सरकार जो है या फिर सरकार के हर Political Party जो है वो एक मैनिफेस्टो निकालती है कि जैसे जैसे हम गवर्नमेंट में आएंगे तो हम ये ये काम कर देंगे, उनके आपने पढ़े भी होंगे, जैसे बीजेपी ने अपना मैनिफेस्टो निकाला है, जैसे कांग्रेस अपना मैनिफेस्टो निकालती है कि भैया हम राज्य के अंदर आएंगे तो हम ये ये चीज़ें पूरी करेंगे। तो कहा गया कि उन्हीं मैनिफेस्टो में एक बात लिखी होती है कि हम जब आएंगे तो आपको ये चीजें प्रोवाइड कराएंगे, वो फ्री की चीजें होती हैं, तो उसको कहीं पर भी एक तरीके का करप्ट प्रैक्टिस नहीं कही गई है। किसके अंदर? एक कानून है हमारे देश के अंदर, representation of people act, representation of people act के अंदर ही ये चीजें होती हैं। उसके अंदर ये जो करप्ट प्रैक्टिस कहते हैं ना कि आप लोगों के अंदर देखिए, करप्ट प्रैक्टिस वो होती है कि आप अगर चुनावी, चुनाव के लिए रैली कर रहे हैं और रैली के अंदर लोगों को भड़का रहे हैं कि ये जो फलाना धर्म है इसको हम थोड़ा कम प्रायोरिटी देंगे, आपके धर्म को ज्यादा प्रायोरिटी देंगे, ये करप्ट प्रैक्टिस के अंदर आती हैं। लेकिन चुनावों के अंदर जो आप मैनिफेस्टो के अंदर ये जो चीजें लिख देते हैं कि हम आपको फ्री में चीजें देंगे, ये करप्ट प्रैक्टिस के अंदर आती नहीं है। जिसके अंदर क्या होता है कि जब जो कोई सर, जो कोई पार्टी है जिसने ये वादे किए थे, जब जैसे ही वो सत्ता के अंदर आती है तो विधानसभा से वो अधिनियम पारित करके अपने उद्देश्यों को पूरा करने लग जाती है। किससे? सार्वजनिक धन से। इसलिए जो मुफ्त का जो वितरण है उसे रोकना मुश्किल हो पाता है।
और साथ ही साथ न्यायालय ने वर्तमान में ऐसा कहा है कि कोई वर्तमान के अंदर ऐसा कोई अधिनियम है नहीं जो चुनावी घोषणा पत्र या जो मैनिफेस्टो होती है उसमें उसको नियंत्रित कर सके। इसलिए चुनाव इसलिए जो कोर्ट है उसने चुनाव को, चुनाव आयोग को एक बात बोली है कि आप जितनी भी जो ये जो रजिस्टर्ड रजिस्टर्ड Political Parties हैं उनसे आप एक काम करिए, गाइडलाइंस तैयार करने के लिए परामर्श मांगिए कि भैया हम ये ये चीजें करेंगे, ये निर्देश उनको मतलब दीजिए। आगे चलते हैं। अब क्या कहा गया है कि क्या कर सकते हैं इसमें, बेहतर नीतिगत पहुँच। देखिए जितनी भी जो राजनीतिक पार्टी हैं उनको एक तो ये जो आर्थिक नीतियों का विकास मॉडल को अपनाने की योजना जो बना रहे हैं उनकी एक तरीके से स्पष्ट करना चाहिए कि आप जो डेवलपमेंट करना चाह रहे हो, आप कह रहे हो कि आप इकोनॉमिक यानी कहेंगे कि किसी आर्थिक रूप से आप यहाँ पर मजबूत करेंगे एक कहेंगे एक क्षेत्र को, तो आप किस तरीके से वो करना चाह रहे हो उसको आप स्पष्ट रूप से बताइए, उसको सही ढंग से आपने बताया तो उसको सही ढंग से लागू भी करिए। इसके साथ ही साथ जितनी भी जो Political Parties हैं, जितनी भी जो नीतियां जो बना रहे हैं, जितनी भी वो पॉलिसीज बना रहे हैं, उनको उनका एक्सपेंडिचर कैसे होगा, उनको इंप्लीमेंट कैसे होगा, तो ये सारी चीजें उनको क्लियर होनी चाहिए, उनकी समझ होनी चाहिए साथ ही साथ। अच्छा, जो विवेक एक बहुत बात बोली गई कि आप मुफ्त में दीजिए, बेशक दीजिए, लेकिन मुफ्त में उन चीजों को दिया जाना चाहिए जिससे लोगों की एक तरीके से उनका उत्थान हो सके। और मुफ्त में बजाय आप सब्सिडी का यूज करिए। देखिए सब्सिडी और मुफ्त में फर्क ये है कि सब्सिडी जो है वो एक तरीके से एक प्लानिंग के तौर पे की जाती है, लोगों की मांग के जो मांग होती है उसके अकॉर्डिंग सब्सिडी लाई जाती है वहां पर। तो यहां पर सब्सिडी यूज करिए, मुफ्त का यूज ना करिए यहां पर। क्लियर? तो यानी सब्सिडी और मुफ्त के बीच का अंतर स्पष्ट होना होगा। साथ ही साथ काफी इंपॉर्टेंट बात है कि लोगों को जागरूक होना होगा इस चीज के लिए कि जो आपके सामने जो एमपी एमएलए के जो चुनाव लड़ने के लिए जो उम्मीदवार खड़ा है और आपके घर पे आके जो वोट मांग रहा है या फिर जो रैली करके कह रहा है कि हम आपको मुफ्त में ये दे देंगे, तो आपको सोचना चाहिए कि वो कहीं ना कहीं आपके वोट से एक, एक ऐसा करप्ट नेता आ सकता है जो शायद आपको कुछ टाइम के लिए तो वो फ्री चीजें दे दे, या फिर कहें कि वो आपने उसने जो वादे किए थे लैपटॉप देने के उसके लिए तो वो आपको दे दे, लेकिन बाद में क्या होगा, बाद में फिर आप ये अपेक्षा नहीं कर सकते हैं कि वो एक अच्छा ही नेता बनेगा, लोगों का कल्याण करेगा, क्षेत्र का डेवलपमेंट करेगा, नहीं कर सकता। और फिर आपको भी कोई अधिकार नहीं बनता है उस नेता की बुराई करने में कि भाई वो उसने तो काम नहीं करके दिया हमको, भाई फिर आप क्यों होते, क्योंकि आपने तो अपना वोट बेच दिया ना वहां पर। तो इन चीजों का ध्यान रखना है, लोगों को जागरूक होने की बहुत ज्यादा जरूरत है कि जो ये फ्री में जो वादे किए जा रहे हैं तो पूछा जाए उनसे कि फ्री में वादे आप कैसे पूरे करेंगे, आप अपने घर से रुपया लगा के फ्री में वादे पूरे करेंगे क्या? I hope so आप लोगों को ये जो वीडियो है वो समझ में आई होगी। जो फ्रीबीज, जो Election Freebies है जिसके अंतर्गत लोगों को बहुत ज्यादा जरूरत है जागरूक होने की।
उम्मीद करता हूं कि ये समझ में आया होगा। और इस वीडियो की जो पीडीएफ है वो आप लोगों को टेलीग्राम का एक लिंक दिया मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, तो जाकर आप डाउनलोड कर सकते हैं वहां से। साथ ही साथ वीडियो पसंद आई है तो थोड़ा बहुत हमारे भी सपोर्ट कर दीजिए भैया, लाइक कर दीजिए, सब्सक्राइब कर दीजिए चैनल को, और साथ ही साथ कुछ ज़्यादा ही पसंद आ गए हैं तो शेयर कर सकते हैं वीडियो को भी एज वेल एज चैनल को भी। तो बस आज के लिए इतना ही था। Thank you for watching this video.